रामनगर में एक साथ हुई चार दिवंगत आत्माओं की पगड़ी की रस्म, हर किसी की आंखें हुई नम। रामनगर में एक ही परिवार के चार सदस्यों की एक साथ निर्मल हत्या होना, इसके बाद चारों का एक साथ अंतिम संस्कार और अब शुक्रवार को एक साथ हुई पगड़ी की रस्म, यह सब शायद ही कभी कोई भुला सकेगा। पगड़ी की रस्म में सैकड़ों की तादाद में ग्रामीण आए, सगे संबंधी और रिश्तेदार भी आए। आसपास पुलिस का पहरा भी था, लेकिन चारों ओर सन्नाटा था। रस्म व हत्याकांड के अलावा कोई भी चर्चा नहीं। रस्म के समय पीड़ित परिवार के दो बच्चे सदस्य हरीश एवं रेवतराम गमगीन एवं गुमसुम बैठे रहे। उनका पूरा घर व पूरा परिवार उजड़ चुका था। डंडास बंधाने वाले लोग भी धीरे धीरे जाने लगे। शाम होते होते लगभग लोग जा चुके थे। पीड़ितों के पास दो चार रिश्तेदार व आस पड़ोस के लोग ही बैठे नजर आए। शायद ये भी एक दो दिन में अपने घर चले जाएंगे। दरअसल चेराई क्षेत्र के रामनगर हत्याकांड में कालग्रस्त बने चार दिवंगतों के बारहवें और पगड़ी की रस्म शुक्रवार को हुई। एक साथ चार दिवंगतों की इस पगड़ी की रस्म में शामिल हर किसी की आंखें नम थी। हत्याकांड में हत्यारे ने रेवत व हरीश के माता पिता दोनों को मार दिया। वहीं रेवत की पत्नी की भी जान ले ली। घटना में छह माह की मासूम को भी जिंदा जला दिया। अब यह जला और बिखरा घर में दो अकेले भाई रह गए। हालांकि सरकार ने सहायता करने का आश्वासन दिया है, इससे दिल के घावों पर कुछ मरहम जरूर लगेगा, लेकिन ये दर्द कम नहीं होगा। घटना के इतने दिन बाद भी यहाँ भय का माहौल था। भारी पुलिस बल तैनात किया गया है। अस्थायी चौकी भी लगी हुई है। बारह दिन बाद भी परिवार पुलिस के पहरे में है। वहीं आरोपी को जेल भेजा जा चुका है। पुलिस ने बताया कि आरोपी के परिवार से पूछताछ जारी है। जानकारी के अनुसार सामने आया है कि आरोपी का नार्को टेस्ट जल्दी करवाया जाएगा, जिसके बाद पूरी घटना का खुलासा हो जाएगा।
हाँ, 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 यूं फिर थोड़ा थोड़ा कर दो। ओम जी बीमा लाओ हड़ेगा। हाँ, हाँ, हाँ।